दोस्तों, आज जो मोदी जी आज बहुत बड़ी गलती कर गए एक। आज के भाषण में हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पुल पहला वोट, मतलब जो पहली बार वोट देने जा रहा है, पहली बार का वोटर है, 18 साल जिसका पूरा हुआ है और जो जीवन में पहली बार वोट देने जा रहा है, उसको संबोधित आज मोदी जी ने किया है। और ये बात भी अपने आप में सही है कि इस उम्र का ही लड़का मोदी जी के लिए देखा जाए तो एक हिंदू टाइप का वो लेकर के और पूरे गदर काटे पड़ा है सोशल मीडिया पे तो खास करके, ठीक। और ये चीज मोदी जी आपको देखिए, यहां पर मैं अभी यही बता रहा हूं कि ये क्या, ये, ये मेरा दिमाग सनसना गया यार, इतना गया, इस, इस तरीके की बात तो नहीं समझ आ होती है ना कहीं से भी। पुलवामा में युद्ध नहीं हो रहा है, अभी हमारे देश में युद्ध नहीं हो रहा है, ठीक है ना। और नरेंद्र मोदी नवाज शरीफ के से मिल के आते हैं, बिरयानी और और दुनिया भर की बातें छोड़ो, मतलब खुद पाकिस्तान जाते हैं, खुद सबसे गले मिलते हैं, खुद मुस्लिम देशों में जाते हैं, खुद सबसे गले मिलते हैं। अभी भी सबको क्या नाम है, क्राउन प्रिंस से जो अच्छी मुलाकात की, सब, खुद सब अच्छा कर, अच्छा करते हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने पुलवामा के नाम पर जो वोट मांग लिया आज खुलेआम कि पुल पहला वोट पुलवामा के शहीदों के नाम पर, ये मुझे बर्दाश्त नहीं है न। मेरे देश का सैनिक, मेरे देश के शहीद किसी राजनीतिक दल की बपौती नहीं है, हो ही नहीं सकता है यार, हो ही नहीं सकता है। मेरे पिता उत्तर प्रदेश पुलिस के इंस्पेक्टर थे, सुबोध, जो एक उत्तर प्रदेश पुलिस के इंस्पेक्टर की शहादत हुई है ना, वो मॉब लिंचिंग की वजह से हुई है। मॉब लिंचिंग जैसा ओवैसी ने बिल्कुल सटीक बात कही, हंड्रेड परसेंट सौ, सौ लाख टके की बात कही है ओवैसी ने कि नरेंद्र मोदी जी सुबोध इंस्पेक्टर की जो मॉब लिंचिंग हुई है ना, वो भुलाई नहीं भूलेगी। मेरे पिता ईमानदार पुलिस अफसर थे, उन्नीस सौ इक्यानवे में रिटायर हुए थे, पूरी जिंदगी उन्होंने ईमान की नौकरी की थी, सच्चे थे वो, झूठे नहीं। हमारे खानदान में सत्य है, केवल झूठ नहीं है, सत्य नहीं है। आपका बचपना कैसे गुजरा, आप अपने पिताजी के पास कैसे चाय क्या करते थे, ये सब डिटेल बहुत लंबे लंबे जो है समाज के सामने नहीं आए हैं। जहां जहां भावनात्मक आप कैश करा सकते थे कि आपकी, आपने अपनी मम्मी जी के टेम्पो में दिखा दिया, गरीब, जो जहां जहां आप कैश मतलब भावनात्मक तरीके से पॉलिटिकली आप उसका यूज कर सकते थे, वो हुआ। लेकिन ये वाला मामला बड़ा गड़बड़ हो गया। कैसे? क्योंकि जो, जो, जो वोटर आज 18 साल का है, वो आज से 5 साल पहले कितने साल का था? 13 साल का।
तेरह साल का जो आज से पांच, दो हजार चौदह में जो बंदा तेरह साल का था, वो आज अट्ठारह साल का पहला वोटर है। तेरह के अंक से आपने शहीद सैनिकों के नाम पर वोट मांग लिया है, एक तरीके से देखा जाए तो। तेरह साल का जो वो वोटर, जो बच्चा था 2014 में, जो अपने घर के लोगों को, मुझको, पर बड़ों को, मोदी की, मोदी के एक नए चुनाव के तौर पर वाह वाह मोदी जी आएंगे, अच्छा होगा कुछ, अन्ना हजारे अन्ना जी आए तो कुछ देश के बड़े बड़े नेताओं पे लगाम लगेगी। हर अन्ना जी का, फिर कह रहा हूँ इस बात को समझ, अन्ना जी का आंदोलन किसी दल के, कांग्रेस के टाइम पे था तो कांग्रेस के खिलाफ नहीं था, सभी दलों के खिलाफ था, लेकिन उस समय वो कांग्रेस के लिए प्रोजेक्ट हो गए, कांग्रेस के लिए ही लगा, तो भाजपा के लोग भी आ गए थे, याद करिए स्टेज पे आए थे, ठीक है। उसके बाद अब अन्ना जी ने भाजपा के लिए कुछ किया नहीं, पांच साल में अन्ना जी के एक्टिव नहीं हुए, तो भाजपा को ही के भक्त जो है, अन्ना भक्त हैं, ये तो उल्टी सीधी बात है। लेकिन ये मैं समझता हूं कि जन लोकपाल मतलब जो बड़े बड़े नेता हैं हर दल के, कोई भी मुख्यमंत्री प्रधान, ये मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री सांसद विधायक पद हैं, इन पदों के ऊपर लगाम लगाने के लिए जन लोकपाल, जनता का लोकपाल, जनता का एक लोकपाल, एक हमारा आदमी, एक हमारा एक बंदा हो, ये था आंदोलन वो, जिसकी वजह से केजरीवाल बन गए, ठीक है ना। नरेंद्र मोदी का तो चुनाव हम सब लोगों ने किया, पूरे देश ने किया किया। आज नरेंद्र मोदी, पुलवामा की घटना अगर ना होती तो किस पे नरेंद्र मोदी वोट मांगते? ईमान इतना सा भी हो, भक्त हो अगर तुम तुम जरा से भी कुछ हो यार, थोड़ा सा सेंस तो है, पढ़े लिखे इंसान हो। अगर पुलवामा की घटना ना होती तो ये एयर स्ट्राइक भी ना होती, ठीक है ना। पुलवामा की घटना ही ना होती तो नरेंद्र मोदी किस पे वोट मांगते? तो चुनाव कैसा होता? कोई भी न्यूज चैनल यार, इतने गए गुजरे, इतने बिके हुए, इतने गिरे हुए मत बनो भैया कि भजन गाने लग जाओ, बिकाऊ इतने ज्यादा कि मोदी के ही, मैंने ये मत करो। एक सिंपल सवाल है कि पुलवामा की घटना तो एकाएक हो गई ना, वो आदिल अहमद डार जिसने वो विस्फोट किया, अगर उसको मोदी की ही सेना के लोग ये पहले पकड़ लेते, फोर्स अगर पहले पकड़ लेती तो घटना ना होती, मोदी की जय जयकार हो जाती, ठीक है ना। मोदी जी ने बहुत बड़ा काफिला ढाई सौ, तीन सौ, पांच सौ किलो का आरडीएस पकड़ा, वो तो पकड़ा नहीं, उड़वा दिया, उड़ा दिया या क्या किया, इस तरीके की हजार बातें हो रही हैं, पार्टियां कर रही हैं, ठीक है ना। और आप उन पे आप राजनीति कर रहे हैं आज। वो ना होती तो, वो तो अभी की घटना है ना, वो कोई पांच साल चार साल पहले क्या हुआ, तीन साल पहले हुआ, नोटबंदी जैसा इतना बड़ा मामला हुआ, इतना बड़ा मामला हुआ। नरेंद्र मोदी तो हर भाषण में नोटबंदी से ये हुआ, नोटबंदी, हमने नरेंद्र मोदी की नोटबंदी की कितनी तारीफ की थी, हम मोदी के कितने बड़े दीवाने हैं।
हमने मोदी जी के लिए क्या नहीं बोला, हम खुद को गुनहगार आज क्यों मान रहे हैं? मैं ये सवाल कर रहा हूं, आप सबसे कर रहा हूं। जो आज शत्रुघ्न सिन्हा का जो एबीपी न्यूज पे शत्रुघ्न सिन्हा का यूट्यूब पे चल रहा है, उसको देखिए, जरूर देखिए। शत्रुघ्न सिन्हा यही तो बोले कि 25 साल पहले जब पार्टी केवल दो लोगों के दम पर थी, दो सांसद थे खाली, केवल दो के अलावा तीसरा कोई था ही नहीं, तब हमने इसको बनाना चालू किया, लालकृष्ण आडवाणी ने की रथ। और आज की तारीख में वन मैन, वो क्या नाम है, one man show, two man army. यही अब ये मोदी जी बोल रहे हैं तो मोदी जी के खिलाफ ये, मोदी जी आप ये गलत बोल गए, भाजपा में कोई बोलने वाला है ही नहीं क्या? तो ये कैसी पार्टी? क्या आप अपने घर में अगर कोई कुछ गलती कर जाए तो बोलते ही नहीं है, बोलने की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है ही नहीं, खुल के आप बोल ही नहीं सकते हैं कि ये सही है ये गलत है। भाई हम हम गलत बोल रहे हैं, आप हमसे कहिए कि हमने ये गलत बोल दिया, मैं माफी मांगूंगा भाई आपसे। मैं उपाध्याय कह तो रहा हूँ डंके की चोट पे। मैं अपने बच्चे से कहता हूँ बेटा कभी गलती हो जाए तो गलती स्वीकार करो, सही हो तो सही, गलत हो तो गलत, सही को सही और गलत को गलत मानना, स्वीकारना, कहना आवश्यक है। तो नरेंद्र मोदी जी जो आज पुलवामा के जो बात मैं कह रहा हूं कि आप एक तरफ तो राफेल के मामले में वही वायुसेना की डील और पैसे की डील उसको तो कह रहे हैं गोपनीय छुपा रहे हैं, और दूसरी तरफ आप सार्वजनिक तौर पर देश के उन जवानों जो पुलवामा उनका वो किसी दल के रैली की रक्षा के लिए भी नहीं जा रहे थे, वो तो बेचारे आज भी जा रहे हैं ना, आज भी वो बक्सर में आज आपका तो एक एमएलए चला गया, आज आज एक आपका एमएलए नक्सलवादी घटना में चला गया ना, अब उसमें पाकिस्तान का क्या हाथ जोड़, फिर चीन से जोड़ने लग जाइए, फिर किसी से जोड़ने लग जाइए। तो सरकार तो आपकी है ना, सेना आपके पास है, सेना को आपने आदेश दिया सर्जिकल स्ट्राइक में, बहुत बढ़िया हुआ, लेकिन उस पर आपको वो अगर पुलवामा की घटना ना होती तो आप आज पुलवामा पर वोट कैसे मांगते? वो भी देश के पहले युवा से जो पहली बार वोट देने जा रहा है, जो तेरह साल का था। तो ये तेरह का अंक बहुत भारी पड़ने जा रहा है, ये मुझे एहसास हो गया। मोदी जी तेरह से खेल गए, तेरह से नहीं खेलना चाहिए था। तेरह का अंक जो है ना मेरे लिए बहुत लकी है, मेरे लिए तो बहुत शुभ है, बहुत शुभ है। मैं तेरह तो कोई ऐसा जादू चल रहा है, दो हज़ार तेरह में मेरा ये लड़का पैदा हुआ, तेईस साल बाद तेरह में पैदा हुआ। <laughs> आज बजरंग बली के दिन, हनुमान जयंती के दिन, जिस दिन बजरंग बली की हनुमान जयंती थी उसी दिन ये पैदा हुए। और बहुत विचित्र किस्से है, रहस्यमय घर है मेरा, मेरे मैं भविष्यवक्ता नहीं हूँ, लेकिन एक भविष्यवक्ता के तरीके से मुझे आज ये एहसास हुआ है कि जो आज नरेंद्र मोदी के मुख से पहली बार ये बात निकली, ग्यारह तारीख को पहली वोटिंग होनी है, आज नौ तारीख है, यानी परसों वोटिंग होनी है, नौ नौ और ग्यारह, नौ दो ग्यारह भी आ गया बीच में, अरे बाप रे बाप, ग्यारह को पहली वोटिंग होनी है और नौ तारीख को मोदी जी आप ये बोल गए हैं। और तेरह के अंक की मार मेरी समझ में आई है, नौ आज है और ग्यारह, नौ दो ग्यारह होता है, ग्यारह को पहली वोटिंग होनी है। और आपने बोला कि मोदी जी आज आपने अपने भाषण में ये बोला है, ये बहुत बड़ी बात मैं कह रहा हूँ, दुनिया हिल जाएगी इससे, समझो ना समझो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये बात वास्तव में बड़ी गहरी है कि आज नौ तारीख को नरेंद्र मोदी बोलते हैं कि पहला वोट, जो पहली बार वोट देने जा रहे हैं, पहला वोट सर्जिकल स्ट्राइक के नाम, पहला वोट पुलवामा पुलवामा के शहीदों के नाम पर पहला वोट मांगना।
तो जिससे आज आप ये कह रहे हैं वो आज से पहले, यानी आज से ठीक पांच साल पहले 2014 में कितना बड़ा था वो वोटर आपका? तेरह साल का। तेरह साल का वो वोटर जो बड़ा हुआ है ना, वो सच्चा है जरा। वो इश्क भी सच्चा करता है, प्यार भी सच्चा करता है, लड़ाइयाँ भी सच्ची करता है, सब कुछ सच्चा करता है। उसने आपको मान लिया, मान लीजिए मोदी जी आपको बहुत दिल से मान लिया है। लेकिन आज जो मैं बोल रहा हूं अनिल उपाध्याय कि मैं तो भाई कुछ भी, मैं तो ना चुनाव लड़ रहा हूं ना किसी से कुछ मांग रहा हूं, ठीक है, मैं आपसे कुछ भी नहीं मांग रहा हूं। आप तो मांग रहे हैं ना पूरे पूरे देश की सत्ता, देश का सबसे बड़ा सिस्टम, प्रधानमंत्री से बड़ा कोई पद ही नहीं होता देश के बड़ा सबसे, और सबसे बड़ा राजनीतिक दल आपका। तेरह का अंक और नौ दो ग्यारह, नौ तारीख को आपने बोला, ग्यारह तारीख को पहली वोटिंग है और तेरह का अंक, नौ दो ग्यारह और तेरह, इसका कॉम्बिनेशन आज बहुत तगड़ा होने जा रहा है। अंक ज्योतिष से वास्ता रखने वाले लोग मेरी बात को ध्यान से समझें। नौ तारीख को हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी भाषण देते हैं, मैं कुछ मतलब उनका वो नहीं कर रहा हूं, भाषण देते हैं कि पहला वोट पुलवामा में के जवानों के नाम। अब पुलवामा के जो जवान हैं बेचारे, वो किसी राजनीतिक दल के सदस्य तो हैं नहीं, ठीक है ना। ये चीज हमको हजम नहीं हुई। <clears throat> और।